दोस्तों, इस टमाटर में मार्टिन की कॉइल को डालते ही आपके घर से चूहे भाग जाएंगे। चूहे आरी बगल पड़, पास पड़ोस के घर से भी भाग जाएंगे और आपके घर में चूहे नज़र नहीं आएंगे। अगर आप हमारी बात मानेंगे, ये बताए गए टिप्स अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके घर से चूहे बहुत ही दूर भाग जाएंगे और मर जाएंगे और आपके आस पड़ोस के घर में भी चूहे नहीं रहेंगे, वहाँ से भी भाग जाएंगे। तो आज हम आपको एक बहुत ही खतरनाक तरीका बता रहे हैं। इस तरीके से आप चूहे को भगा सकते हैं। अक्सर होता यह है कि घर में चूहे आ जाते हैं। चूहे को भगाने के लिए हम बहुत ही प्रयास करते हैं, लेकिन फिर भी चूहे भागते नहीं हैं। जाते तो हैं लेकिन फिर से आ जाते हैं। लेकिन आज आज की ये रेमेडी अगर आप यूज करेंगे तो चूहे आपको कतई नज़र नहीं आएंगे। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, मार्टिन का कॉइल जो होता है, जब हम इसे यूज करते हैं तो ये टूट जाता है। कभी कभी गिर करके टूट जाता है, कभी कभी निकालते समय वैसे भी टूट जाता है। तो ये मार्टिन हमारा वेस्ट हो जाता है, तो इसे हम अक्सर फेंक ही देते हैं। ये अगर हम जलाएंगे तो कहाँ पर रखेंगे? सबसे ज़्यादा मुश्किल का काम होता है रखना। इसे हम स्टैंड में भी नहीं लगा सकते हैं। इस मार्टिन द्वारा आप अपने घर के सारे चूहों को दूर भगा सकते हैं। चूहे आपके भाग जाएंगे आपके घर से। चूहे जो आते हैं ये सबसे ज़्यादा टेंशन का काम लेकर आते हैं, क्योंकि ये कीड़े मकोड़े खाते हैं और बहुत ही ज़्यादा बीमारियों को अपने साथ लिए रहते हैं। चूहे जिस खाने में मुंह लगा देते हैं वो खाना खाने लायक नहीं रहता है, उसे हमें फेंकना ही पड़ता है। आज हम आपको एक छोटा सा टिप्स बताएंगे। इस टिप्स द्वारा बहुत ही आसानी से आप चूहों को घर से भगा सकते हैं। तो चलिए हम आज आपको एक रेमडी बनाना बताते हैं। इस रेमडी को आप ज़रूर बनाइए, बना करके ट्राई कीजिए। हमारे लिए ये जितना यूजफुल है, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोगों के लिए भी ये यूजफुल होगा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा टूटी फूटी मार्टिन की कॉइल और नेफ्थलीन की गोली, और उसके अलावा हमें चाहिए होगा वॉशिंग पाउडर और एक टमाटर। तो चलिए हम देखते हैं हमें रेमेडी को कैसे तैयार करना है। सबसे पहले हमें एक शॉपिंग बैग लेना है और इसमें इस मार्टिन के टुकड़ों को रख देना है और इसका हमें फाइनली पाउडर बनाना है। तो हम इसे जब ऐसे रख देंगे और किसी चीज़ से कूटेंगे, जैसे जिसे हम अदरक कूटते हैं इससे भी कूटेंगे तो ये बहुत ही आसानी से पाउडर बन जाएगा।
तो दोस्तों देखिए ये कूटते कूटते पाँच मिनट में फाइनली ये इसका पाउडर बन ही गया। अभी ये देखिए काफ़ी सारा इसमें पेस्ट है, काफ़ी सारा बड़ा बड़ा टुकड़ा है। इसे भी आप चाहे तो कूट लें, नहीं तो ऐसे भी इसे यूज कर सकते हैं। तो हम इसे निकाल ले रहे हैं प्लेट में। मार्टिन जो होता है ये बहुत ही अच्छा जहरीला होता है। मच्छर भगाने के साथ साथ आप इससे चूहे भी भगा सकते हैं। और उसके बाद आपको नेफ्थलीन की गोली को भी इसी तरीके से कूट लेना है, इसका भी पाउडर हमें बना लेना है। और उसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और उसके बाद हमें तीसरी जो चीज़ मिलानी है वो है वॉशिंग पाउडर। आप कोई सा भी वॉशिंग पाउडर इसमें यूज कर सकते हैं। एक चम्मच के करीब हम वॉशिंग पाउडर ले लेंगे और उसके बाद इस तरीके से इसे भी इसी में मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही पावरफुल रेमडी बन करके तैयार होगी। अगर आप भी चूहों से परेशान हो चुके हैं तो आप भी इस रेमडी को एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करिए। और ये देखिए फाइनली हमारा रेमडी बन करके तैयार हो गया है। तो दोस्तों देखिए रेमडी में हमने सारी चीज़ें मिक्स कर दी है। अब हमें अगली जो चीज़ है वो चाहिए होगा आटा। हम इसमें दो से तीन चम्मच आटा ले लेंगे। आटा खाते ही चूहे भाग जाएंगे, यानी कि वो खाने के लिए तो तुरंत आएंगे लेकिन वो खा नहीं पाएंगे, वो तुरंत बाहर की तरफ भागेंगे पानी ढूंढने के लिए। थोड़ा सा खाएंगे और उसके बाद हमें पानी डाल करके इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। पेस्ट एकदम नहीं, जैसे हम आटा गूँथते हैं ठीक उसी तरीके से इसे हमें गूँथ लेना है, जिससे कि इसकी गोलियां बनाई जा सकें। और ध्यान रहे कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप ध्यान से ही इसे रखिएगा, क्योंकि छोटे बच्चे जो होते हैं वो बहुत ही जल्द लेकर खाने लगते हैं। तो छोटे बच्चों से दूर ही रखिएगा, जैसे कि अगर आप रख रहे हैं तो बच्चों की नज़र वहाँ पर ना पड़ने पाए। तो दोस्तों देखिए फाइनली ये हमारा रेमडी बन करके तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है हम अभी आपको बताते हैं। तो हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेना है और इनकी हमें छोटी छोटी गोलियां बना देनी है। हमें गोलियों को बहुत बड़ी नहीं बनाना है, ना बहुत छोटी, उतना बड़ा है बनाना है जितना कि चूहे आसानी से खा सकें। इस तरीके से गोलियों को बना करके अगर आप अपने घर में रखेंगे तो चूहे तुरंत के तुरंत आपका घर छोड़ देंगे और जो चूहे यहाँ पर खा कर जाएंगे वो तुरंत मर जाएंगे बाहर जाकर। और उनके जो परिवार के सदस्य होते हैं वो देखेंगे कि अरे भाई इनके घर से जाते ही चूहे आ रहे हैं, मर जा रहे हैं, तो वो आपके घर में नहीं आएंगे दोबारा।
इस तरीके से आपको गोलियों को बना लेना है और गोलियों को बनाने के बाद आपको वहाँ पर रखना है जहाँ से चूहे इंटर करते हैं आपके घर में, जैसे कि खिड़की के पास हो गया और जहाँ पर आप राशन रखते हैं स्टोर रूम में वहाँ पर रख दीजिए और सिलेंडर के पास रख दीजिए, क्योंकि सिलेंडर के नीचे चूहे छुपते हैं। और फ्रिज के नीचे रख दीजिए और कपट के नीचे रख दीजिए। चूहे जो होते हैं बहुत सारा सामान हमारा बर्बाद कर देते हैं, कपड़े वगैरह सब काट काट करके बर्बाद कर देते हैं और इसके अलावा खाने की भी चीज़ों को बर्बाद कर देते हैं। तो इस तरीके से गोलियों को बना करके आप वहाँ वहाँ पर रख दीजिए। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला है, बहुत ही अच्छा कमाल करेगा। आप इस तरीके से गोलियों को बना करके रख दीजिए और चूहे खाएंगे, खा करके तुरंत भाग जाएंगे और बाहर जा करके मर जाएंगे। आपके सारे मुश्किलों का समाधान ये है। आप इस रेमेडी को बना करके एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.